जीव चाहे किसी भी योनि में हो, वो सुख चाहता है, किसी भी योनि में हो। क्यों दुख क्यों नहीं चाहता है? क्योंकि सुख उसका निज स्वरूप है, उसका जो आत्मस्वरूप है वो सुख स्वरूप है, आनंद स्वरूप है, शांति पुंज है। तो दुख क्यों आते हैं उससे? जब उसका स्वरूप है, अगर सुख स्वरूप है, आनंद स्वरूप है, तो दुख क्यों आते हैं? दुख का मुख्य कारण है शरीर, देह धारण करना। जब तक देह नहीं मिलेगा, शरीर नहीं मिलेगा, तब तक सुख और दुख को वो अनुभव में नहीं ला सकता है। भले ही वो सूक्ष्म शरीर क्यों ना हो, क्योंकि शरीर भी तीन है, एक तो आपका स्थूल शरीर हो गया, दूसरा है सूक्ष्म शरीर, तीसरा है कारण शरीर। तो, तो जो दुख है उसका मुख्य कारण है शरीर, देह धारण करना। देह धारण कैसे करता है, क्या कारण है? कर्मों के कारण में विभिन्न प्रकार के जो सकाम्य कर्म हैं, शुभाशुभ कर्म हैं, उनके कारण में उसको शरीर की प्राप्ति होती है। अब कर्म की प्राप्ति कैसे होती है, कर्म कैसे बनते हैं? कर्म बनते हैं राग और द्वेष के कारण में। राग का तात्पर्य है कि कोई वस्तु अच्छी लगी, प्रिय लग गई, उसे पाने की मन में इच्छा हो गई तो उसके प्रति राग हो गया, आसक्ति हो गई या मोह हो गया है। ये सब एक ही है, पर्यायवाची हैं। अब वो वस्तु प्राप्त हो रही है क्योंकि वस्तु क्षणिक है, क्षणभंगुर है, वो अपने आप में सुख स्वरूप है ही नहीं। और मन की अवस्था के कारण में कुछ समय के बाद में वही वस्तु अरुचि कर लग जाती है, यानी उससे द्वेष हो जाता है, उसे घृणा हो जाती है, उसे ईर्ष्या हो जाती है। और कभी अगर कोई वस्तु प्रिय लग रही है, उसे पाने के लिए या उसे पा करके बीच में किसी ने बीच में अगर हाथ मार दिया, यानी बाधा डाल दी, तो उसे भी द्वेष कहते हैं, वो भी हानिकारक है। तो कर्मों का जो मुख्य कारण है वो है राग और द्वेष। लेकिन राग द्वेष पर हम कैसे अटैक करें? क्योंकि राग द्वेष का जो कारण है वो है अस्मिता क्लेश, यानी कि राजसी और तामसी अहंकार। तीन प्रकार का अहंकार है। सात्विक अहंकार वो तो लाभदायक है, उसे मेंटेन करना आवश्यक है। लेकिन जो राजसी अहंकार है वो महिन को, वो मन को बहिर्मुखी बना देता है, यानी भौतिकता में उसको डुबा देता है उसको।
तो जो राजसी अहंकार है और तामसी अहंकार में क्या होता है कि मन हमेशा ऋणात्मक में ही रहता है, यानी आसुरी मन बन जाता है। तो राग द्वेष का मुख्य कारण है अस्मिता, यानी कि राजसी और तामसी अहंकार। इस अहंकार की जड़ क्या है अब? अस्मिता की जड़ क्या है? वो है अज्ञान, इग्नोरेंस, अविद्या, यानी भ्रम हो गया है। जैसे सूरज का बिंब किसी घड़े में बना तो वो जैसे कि वो जो मूल सूरज है वो अपने वैभवता को, अनंतता को भूल कर करके उस घड़े वाले सूरज में प्रवेश हो गया है, जैसे कि उसे भ्रम हो गया है, प्रवेश नहीं हुआ है। सूरज कभी भी घड़े में प्रवेश नहीं हुआ है जिसमें जल है, लेकिन उसको जो भ्रम हो गया है उसके कारण में अब उस वो केवल उस घड़े को ही सब कुछ मानता है। घड़ा मेरा शरीर है, मन मेरा पानी है या कर्म है, और जो मन के और जो इसी घड़े इसी घड़े को सुखी रखने के लिए जो क्रिया है वो उससे कहते हैं अज्ञान या अविद्या। तो दुख का जो मूल कारण है वो है अज्ञान। इस अज्ञान को हटाने के लिए हमें साधना की आवश्यकता होती है। अपने गुरुजनों के निर्देशन में हमें साधना की आवश्यकता होती है, जिसके लिए थोड़ा सा, जिसे संपूर्ण योग कहते हैं, थोड़ा ध्यान का समावेश हो गया, थोड़ा सा उसमें भक्ति योग आ गया, थोड़ा सा उसमें ज्ञान योग आ गया, ध्यान योग आ गया, कर्मयोग आ गया। इसके माध्यम से धीरे धीरे जो अज्ञान है वो अपना अस्तित्व, उसका अस्तित्व मिटने लग जाता है। जैसे जैसे उसका अस्तित्व मिटने लगेगा तो वो सूरज अपनी वैभवता में आने लगेगा। अगर वो आने लगेगा तो जो अहंकार है वो भी राजसी और तामसी अहंकार से बदल करके सात्विकी अहंकार में आएगा। सात्विकी अहंकार में आएगा तो राग द्वेष भी कम होगा। राग द्वेष अगर जब कम होगा तो कर्म भी अशुभ नहीं बनेंगे। कर्म अगर अशुभ नहीं बनेंगे तो फिर वो उसके माध्यम से जो उसका चित्त है वो निर्मल होने लगेगा और फिर उस वो उसी शरीर में रह करके, चाहे आगे को जन्म लगे और, लेकिन उसी शरीर, उन शरीरों में रह करके वो फिर दुखों से निवृत्त हो जाता है।